नमस्कार, मैं हो ससी, संध्या समाचार में आपका स्वागत है, आए जार्खन के दिन भर की खबर जानते हैं जार्खन में मुशलाधार बारिस का अलर्ट जारी जार्खन के कई जिलो में मुशलाधार बारिस का अलर्ट मौसम भागने जारी किया है भारत मौसम भी ज्यान केंद्र के रांची, इसीत मौसम केंद्र ने रांची को औरेंज और एलो अलड जारी किया है इसमें जार्खन के दक्षनी पच्मी भागों में कुछ जगों पर भारी से बहुत भारी वार्षा की समवना जताई गई है बता दे मौसम भी भाग ने मौसम की चेतावनी में कहा है कि 17 जुलाई को गुमला सिम्डेगा और पच्मी सिम्व में मुसलाधार बारिस हो सकती है वहीं खुटी सराय के लखार्चवा और पूर्वी सिम्व में वार्षा और वजरपात होने के असार है वहीं 18 जुलाई से 20 जुलाई तक के लिए एलो अलर्ट भी जारी किया गया है 18 और 29 को राज में कहीं कहीं बजरपात के साथ वार्षा हो सकती है वहीं 20 और 21 जुलाई को राज के पूर्वी भागों में कहीं कहीं भारी बारिस होने की समावना है जबकि इसी दिन कुछ जगोपर बजरपात होने की असांका मौसम भी भागने जताई है पांचवी की छात्रा से चार दोस्तों ने किया दुसकर्म रांची सदर थाना छेत्रे के कोकर में पांचवी कक्छा में पढ़ने वाले की सोरी के साथ समोहिक दुसकर्म का मावला समने आया है इस मावल में पूलिश ने तवरित करवाई करते हुए घटना में सामील चार यूकों गिरपतार कर जेल भेच दिया है यूकों ने पहले भी चाकू के नोक पर यूति के साथ समोहिक दुसकर्म किया था आरोपितों में कोकर के सुबास चोक निवासी सुभम कुमार पासवान टुनकी टोला निवासी चेतन सिंग वो दो नवालिक सम्मील है चेतन मुल्डूम से रामगड के चरही बयार का रहने वाला है बता दे सदर थाना की पुलिस ने सनिवार को पिड़ता का मेटकल जाज कराया पिड़ता के पिड़ता ने पुलिस को दिये बयान में कहा है कि तेरा जुलाई गुरुवार को दो फर उनकी बेटी घर के आस पासी खेल रही थी देर साम तक वापस घर नहीं लोटी तो खोजबीन सुरू की सड़क हाधसे में गढ़वा के दो यूगों की मौत गढ़वा जिला के कांडी थाना छेतर अंतरगत भंडरिया गाव में ददनाक सलक हाधसा हो गया जहां अग्यात वाहन की चपेट में आने से मोटर साइकल सवार दो लोगों की मौत हो गई और एक गंभीर रूप से घायल है हाधसे में मरने वालो 25-25 वर्षिये दो यूग सामील है मिली जनकारी के उन्सार इत दुर घटना में मान्देव रजवार के लगबग 25 वर्षिये पूत्र चंदन रजवार और संभू रजवार के 25 वर्षिये पूत्र अंकेस रजवार की मौत हो गई है वहीं दूखन रजवार के पूत्र उपेंदर रजवार उर्फ फेकू गंबिर रूप से घायल है पहले घायल अंकेस और उपेंदर को नीजी वाहन से मजिया रेफरर अस्पतार ले जाया गया जहां परमोग के परमजूद डॉक्टर रजवार रजिनीस कुमार सिंग ने अंकेस कुमार को मिरित खोसित कर दिया गंबिर रूप से घायल उपेंदर रजवार को प्रात्मिक उपचार करते हुए बेथर इलाज के लिए गढ़वा सदर अस्पतार रेफर किया गया डिजीपी अजया कुमार सिंग क्राइम कंट्रोल को लेकर उनाइस जुलाई को करेंगे समिक्छा डिजीपी अजया कुमार सिंग उनाइस जुलाई को राज में घठित गंभीर अपराधी घठनाओ और क्राइम कंट्रोल को लेकर सभी जीलों के एसपी और रेंज डियाई जी के साथ पुलिस मुख्याले में समिक्छा बैठक करेंगे इस दोरान वह इस बात की भी समिक्छा करेंगे कि पुरू में उन्होंने कायम कंट्रोल को लेकर जीन बिंदूओं पर पुलिस अधिकारियों को टास्क दिया था उनका अनुपालन कितना किया जा रहा है या नहीं समिक्छा के दोरान भविस के लिए अपराधियों के खिलाप करवाई की योजना त्यार की जाएगी बतादे डिजीपी की ओर से बैठक के लिए सभी जीलो के एसपी को एजेंडा त्यार करोपलब दिकरा दिया गया है ताकि वे तैयारियों के साथ बैठक में सामिल हो सके बैठक का पहला एजेंडा है 2020 से लेकार 30-23 तक रंगदारी के लिए हत्या डकाईती लूट छिंताई आर्मस एक्ट फिरोती के लिए अपहरन और संगर्ठित गीरों के द्वार रंगदारी मागने समधी कितने मामले दर्श किये गाए ज्यारखन के 31 जेलो में लगेंगे NLGD ज्यारखन के जेलो में बंद बदमास तीन माँ बाद मोबाईल का इस्तिमान नहीं कर पाएंगे राजिके सभी 31 जेलो में मोबाईल को ट्रेक करने वाला उपकरान नौन लिनियर जक्सन डिटेक्टर लगाए जाएंगे यह कारे अगले तीन माँ में पूरा हो जाएगा इसके लिए गिरिह भी भागने जेलो मुख्याले को राजिया वन्टित कर दिया है वहीं जेलो मुख्याले के अस्तर पर NLGD लगाने वाली कमपनी को वर्क आउडर दे दिया गया है यह उपकरान किसी भी मोड में चाहे आ कौन हो या आप हो वह मोबाल का पता लगा लेगा विभीन तरह से गुप्त स्त्रवन उपकरनों इलेक्रोनिक उपकरनों वह अर्ध चालक युक्त ट्रांस्मिटरों का पता लगाने में भी इसका इस्तिमाल होता है बता दे एक NLGD की खरीद और इसके एक साल की गरांटी दो वर्सों के रख रखाओ के एवज में विभाग समधी एजेंसी को 23,56,460 रुपए देगा विपक्षी एकता की बैठक में सामिल होने 18 को बैंगलोरू जाएंगे सियम हमानत जारखन के मुख्य मंतर हमान सुरिन को 18 जुलाई को होने वाली विपक्षी एकता की बैठक मे का नियोता मिला है वहीं NDA की मीटिंग में आईसु सुप्रूम सुदेश महतों को सामिल होने का निमंतर मिला है बता देलोग सभा चुनाद 24 की बड़ी लडाई को लेकर भाजपाक नितित वाले NDA और कॉंग्रेस तथा अने सामान विपक्षी दलों को रणनीती मोर्चा ब दलों को अपने खेमे में करने की कवायत दोनों और से की जा रही है केंदर सरकार के खिलाप मजबूत विपक्ष का साज है गठ बंधन बनाने की कोशी से तेज हो गई है वहीं समान विचारधारा वाले दल एक जुट करने के लिए पटना में होई तेश चुन की बैठक के बाद अब 18 जुलाई को बैंगलूरू में बैठक होने वाली है दो दिवस्य स्वास्थ चिंतन सिवीर का समापन देहरा दून में दो दिवस्य स्वास्थ चिंतन सिवीर का समापन हो गया है इस दो दिवस्य स्वास्थ चिंतन सिवीर का समापन हो गया इस दो दिवस्य स्व सभी राजियों तथा के निर्शासित परदेशों के स्वास मंत्रियों अधिकारियों ने एक साजा मंच पर हेल्थ सिस्टम को बेहतर बनाने का चार्चा की वहीं विभीन राजियों के ओर से अलग-अलग सुझायों भी आये जिस्टम को बेहतर बनाने के साजा मंत्री बाद के दिनों में निर्णा लेंगे राजधानी में अकासी बीली का कहर एक गारह मवसियों की गई जान राजधानी के लापुंग धाना चेतरे के दो अलग-अलग जगों पर हुई बारिस के साथ बजरपात में एक गारह मवसियों की मौत हो गई जबकि आध्य दर्जन से अधीक लोग इस हाथसे में गायल हो गई पहली घटना दाने केरा नदी टोली में जानवारों को चराने के दोरान की है जबकि आध्य बारिस के दोरान मवसि plays पेर के निचे थे अकासे बिली गिरने से इसकी चपेट में आगर एक गारह मवसियों की मौत हो गई 11 पसुओं की मौत में 6 बक्री और 5 बैल भी सामिल है इसमें गाउं की प्रभाद देवी की 6 बक्री सामिल है वहीं 4 देवी के 3 बैल इस हाथ से का सिकार हो गाए इसके अलावा 2 बैल फगन देवी के भी बिजली की चपेट में आ गाए इस घाता के बाद गरामनों में सोखा है पस्वों के मौत से उन्हें बड़ी आर्थिक चाती पहुंची है अगनी वीर में नौकरी के नाम पर 11 लाख की ठगी साहेवगंज के महराज पूर्णाया टोला में चाय नास्ते की दुकान चलाने वाले सकल दीपरसाद के दो बेटों को सेना में नौकरी दिलाने के नाम पर मोती जहरना के एक यूग ने करीब 11 लाख रुपाय आठ लिये ठग ने दोनों यूकों को फरजी नियुक्ति पत्र भी थमा दिया नियुक्ति से पूर्व दोनों को प्रसिक्चन में भेजने की बात कही हलाकि प्रसिक्चन के लिए न भेजने पर सकल दीपरसाद को संका हुई तो उन्होंने सनिवार को ताल जहारी थाने में मामला कराया पूलिस केस दर्जकर आरोपित की तलास में जूट गई है बताया जाता है कि सकल दीपरसाद के दो पूत्र है करन और अरजुन दोनों भाई असनातक हैं दोनों आगरी बीर में भरती के लिए तयारी कर रहे थे इसी करम में हर दिन सुबह साम दोड़ने का अभ्यास क कपड़े आका सुमानी के सामने मौल औफ रांची का उद्गाटन 29 जुलाई को होने वाला है खास बाते हैं कि इस मौल में देश बिदेश के नामी ब्रांडेट के सोरूम उपलब्द हैं मौल औफ रांची के निदेशक नितिस अगरवाल ने कहा है कि यह मौल अढ़ाई ल कि मौल औफ रांची के छटे फलोवर में इस्ट इंडिया का सबसे बड़ा और लेटेस्ट गेमिंग जोन है वहीं स्टार केड सेंटर भी जार्खन बासियों के लिए आकर्शन का केंद्र होगा वहीं प्रकास जाक के सीनेमा स्क्रीन पीजेपी सीनेमा दर्शकों का पर रहा है जी हां बता दे राई धानी में एक आरवी की पढ़ाई कराने वाले इंटर इस्कूल की संख्या से कई गुना ज्यादा संख्या है ऐसे बच्चों की जिन है एक आरवी में नमांकर लेना है ऐसी चिती इसलिए बनी हुई है क्योंकि बीते दिनों राई सरकार की और से एक निर्देश जारी किया गया था कि जारखन के अंगेभूत कॉलेज में इंटर की पढ़ाई नहीं कराई जाएगी बता दे अब राज सरकार के इस फैसलिए से जहां एक और इस बार की परिक्चा में सामिल लाखों बचेक बहुस पर तलवार लटकने लगी है वही कई ऐसे सिक्षक भी थे जिनके रोजगार पर सवाल खड़े हुए हैं हलाकि कई सिक्षकों ने इस निती का पूर्जोर तरीके से बिरोध किया है बाद में राज सरकार ने अपने इस फैसलिए को आपस लिया और राज के मुख मंत्री हमांसुरे ने अगोसना किया है कि रा प्राइधानी में इन दीनों 23 से चीकन पक्स और मिजिल्स फैल रहा है किसोर और बच्चे इसकी चापेट में आ रहे हैं इसमें सबसे पहले बुखार हो रहा है इसके बाद सरीर में बड़े बड़े या छोटे-छोटे दाने निकल जा रहे हैं फिर इसमें खुजली वा ज अंकरा मीतों से अलग रहने की सला दे रहे हैं धन्यवाद